दोस्तों, आप ये सोचिए कि कलयुग कैसे बैड है, राइट? जबकि ये कलयुग में आपको कितनी अच्छी टेक्नोलॉजी मिली। आपके पास आज ऐसी सुविधा है कि आप जो इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो वो आपको तुरंत मिल जाता है, right? You have got a very good search engine, very good smartphone. जबकि पहले के टाइम पे एशियन एज में तो ऐसा था नहीं, इतना अच्छा टेक्नोलॉजी, इतनी अच्छी सुविधा, इतना अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग तो बिल्कुल नहीं था। हाँ, no doubt there were good level of people, भगवान लेवल के लोग थे जो उड़ते थे, जिसके पास स्पेशल स्किल्स थे। लेकिन अगर हम आम आदमी की बात करें, पहले के एशियन टाइम के आम आदमी जैसे हम, मैं और आप हैं, उसके पास तो ऐसी स्पेशल टैलेंट थी नहीं, ऐसी स्किल्स थी नहीं कि हर कोई उड़ पाए, ठीक है, या एट द फिंगर टिप्स आपको जो इंफॉर्मेशन सीखना हो आप सीख सको। तो ये सारी इतनी अच्छी सुविधा कलयुग में है, then why it is consider as bad, right? मुझे कोई बताते हैं कि कलयुग में सब बुरे लोग हैं, क्या ऐसा है? क्या आप बुरे हैं? क्या मैं बुरा हूँ? राइट? अब ऐसा क्यों बताया जाता है कि कलयुग में सब लोग बुरे हैं? अगर कलयुग में सब लोग बुरे हैं तो ऐसा क्यों बताया गया कि भगवान जो है कल, कलयुग के एंड में कल्कि अवतार, कल्कि अवतार लेके लोगों को बचाने आएंगे, जबकि सब लोग बुरे हैं कलयुग में, then why God is coming to save us? क्योंकि हम तो बुरे हैं, क्यों बचाने आएंगे भगवान बुरे लोगों को? बुरे लोगों का तो भगवान consider as bad as per शास्त्र। तो दोस्तों, कलयुग बैड इसलिए है क्योंकि कलयुग में हर एक क्षण ऐसा होता है जो आपको अपने गोल से दूर कर देता है। This is the effect of Kalyug which is very bad, जिसके कारण डिससेटिस्फैक्शन, सैडनेस ये सब बढ़ता है लोगों में। आपको भटकाया जाता है, हर एक क्षण, हर एक मोमेंट आपको अपने गोल से भटका देगी, राइट? इसलिए कलयुग को सबसे खराब माना गया है। अब इसको मैं आपको डिटेल से एग्जाम्पल से समझाता हूं। जैसे मैंने एक पोमोराडो एप्लीके-, पोमोडोरो एप्लीकेशन डाला था, उसमें मैंने एक ही अपना टास्क डाला था कि मैं चैंटिंग कर सकूं, राइट? क्योंकि बाकी सारी तो एक्टिविटी, अपना बिजनेस एक्टिविटी सब हम करते रहते हैं, लेकिन मैंने क्योंकि ऑर्गेनाइज्ड वे से मैं टाइमली भगवान को समय दे सकूं, मैं चैंटिंग कर सकूं, इसलिए मैंने हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, राइट, ये मैंने चीज़, अ, सेट किया। लेकिन फिर हुआ ये हुआ ये कि वो एप्लीकेशन में मैंने और भी टास्क ऐड करना शुरू किए, राइट। और जैसे मैं टास्क ऐड उसमें करता गया, राइट, तो मेरा जो भक्ति का जो टारगेट था, राइट, वो मैं अचीव नहीं कर पाया, वो कहीं ना कहीं छूटता नज़र मुझे आया, राइट। तो कलयुग why it is considered as bad, right, कि इनका हर एक क्षण, हर एक इफेक्ट ऐसा होता है जो आपके गोल को, आपके टारगेट को भटका दे, राइट। क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारी चॉइसेस भी आपको कंफ्यूज कर देती है, राइट, कि जब आपके पास कम चॉइसेस होती है तब आप ज़्यादा खुश रहते हो, क्योंकि खुश रहना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अमीर बनने से भी बेहतर।